नमस्कार उत्तर प्रदेश के बस्ती जनपस से वड़ी खबर यस पी हेम राज मीना के निर्देश पर छीनायती और चोरी करने वाले सातीर अभियुक्त हुए गिरपतार यसोजी टीम प्रभारी राजेस कुमार मिस और परसुराम पुर्थाना प्रभारी निर्चा का सोक कु पुलिस ने अभियुक्त मुकेश कुमार यादव और विजय चवहान को किया गिरपतार पुलिस ने अभियुक्तों के पास से चोरी के दो मोटर साइकल बारह हजार रुपए बिभिन अस्थानों पर चोरी की गई सात मोबाइल एक कट्टा 315 बोर दो जिन्दा कार्तूज अभियुक्त मुकेश कुमार यादव के खिलाब दर्ज है पहले से आठ मुकद में और बीजय चवहान के उपर पहले से दर्ज हैं बारह मुकद में एसपी हेमराज मीना ने प्रेस कांफरेंज कर किया घटना का खुलासा प्रेस कांफरेंज के दोरान एएएसपी रभिंद कुमार शिंग शियो हरया सिस्मणी उपाध्याय रहे मौजूद अभी उक्तों को गिरपतार करने में सर्विलान सेल के प्रभारी जीतेंद्र सिंग कांस्टेबल जनारदन प्रजापती बरिश्टूप निरिचक कनया पांडे यसाई मनिस कुमार जाय सवाल यसोजी टीम के ब पकाए गाएं किस तरीके से जोटेव हैं उन्तीस तारीक एक घतना हुई थी उटाना परसराम पुर्चेतर में जिसमें मैला के दोले में से 25 जार पहले की कुछ लोग भाग गये थे इसी पर ऑमारी पुलिस लगातार इसमें काम कर रही थी आपकल शाम को अधाना परसराम चेतर में यहां से दो लोग की ग्रफतारी विए जिसमें एक अनाम है मुकेश कुमार यादर दूसरा है विकास चौहाल इन तो दोनों जब पूच्टाच की गई तो इनने कई गतनाओं को किया जना स्विकार किया जिसमें तीन गतनाओं के खुलासा किया गया है फ्रसरामपुर ठाना चेतर की गतना है और एक खजनी की गतना है इन लोगों के पास से कुल वरामत की हुई है 1100 पर नगधाथ है और सात मोबाईल इनके के पास से दो मोटरसाइकल मोटरसाइकल जो इन्हों में खजनी से चोरी किया था एक मोटर साइकल घिसनमा कीऩया जावैbelt पता कियारा है कि उसका माली कॊनल का मुकतम है में निखा गया है इसके लावट दोनों के Johρ मिला और यह बाराया और दो solar दोनों अभ्युक्तों का पहले विशी मुकद में मुकेश कुमार यादव के आगैस्ट आठ मुकदमे हैं इसमें खजनी के लिए ओपर मुकदमे है और दूसरे जो बिजय चवाने इनके उपर पहले से बारा मुकदमे है जो कि संद्कभीनेगर जन्पद की जो कोदवाली है खलीलवाद कोदवाली इसके लाब प्रसरामपूर और खजनी थाना चेत्रपेन के उपर गोरकपूर के मुकदमेहत एक तरीके से यह अंतर जन्पदी एक गैंग था जो कि पिछले कई दिनों से लगाता रही है जो रोड पे ऑन कि पुलिस में रिपोर्ट नहीं होई थी सो नंबर पे भी हमना 112 नंबर पे इसका पता किया तो वहां पर भी रिपोर्ट नहीं हुआ है यह इस तरीके से छुट छुटी घटना लगातार किये जा रहे थे तो यह काफी एक अच्छी यह सपलता है पुलिस की और आगे निश अच्छी तोर को रोपने रमदाट करेंगो